गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम सभी हिंदी व्याकरण में अध्याय बारह शब्द भंडार से अनेकार्थक शब्द और मुहावरे करेंगे। अनेकार्थक शब्द। जिन शब्दों के एक से अधिक अर्थ होते हैं, वे अनेकार्थक शब्द कहलाते हैं। मतलब शब्द तो एक ही हो, लेकिन उसके अर्थ कई हों, कई उसके अर्थ निकलते हों अलग अलग उसके अर्थ हो। जैसे नंबर एक, उत्तर। उत्तर, एक उत्तर होता है एक दिशा का नाम। एक दिशा होती है नॉर्थ जिसे आप बोलते हैं उत्तर। और एक उत्तर होता है जिसे आपसे किसी ने प्रश्न पूछा, क्वेश्चन तो उसका आप आंसर देते वो उत्तर होता है। एक उत्तर होता है बाद का। इस तरह से आपने देखा कि उत्तर के कितने अर्थ होते हैं। और नंबर दो, मंगल। मंगल का अर्थ होता है कल्याण। एक होता है किसी का कल्याण करना, कहते हैं ना किसी का मंगल करना। एक हमारा है मंगल ग्रह, जिस पर हम जिस तरह से पृथ्वी एक ग्रह, ऐसे एक मंगल ग्रह होता है। और मंगल एक दिन भी होता है, आप कहते हैं सोमवार, मंगलवार, इस तरह से। बल। बल का अर्थ होता है ताकत। और एक बल मीन्स होता है सेना, और एक बल मीन्स होता है किसी को सहारा देना, और बल का ही अर्थ होता है ऐठन, किसी भी तरह की ऐठन या होना। कल। कल का अर्थ होता है बीता दिन, जो बीत गया, अर्थात यस्टरडे। आने वाला कल, टुमारो। ये दो हमारे कल हो गए, आने वाले और बीता। और इसी कल का एक अर्थ होता है मशीन। भाग। भाग का अर्थ होता है भाग्य, या इसी भाग का, भाग को ही कहते हैं किसी भी चीज़ का हिस्सा, या एक भाग का अर्थ होता है विभाजन, किसी भी पार्ट को कई हिस्सों में विभाजित कर देना। नंबर दो है मुहावरा। अब मुहावरा के कोई भी ऐसा वाक्यांश जो अपने साधारण अर्थ को छोड़कर किसी विशेष अर्थ को व्यक्त करे, उसे क्या कहते हैं हम? मुहावरा कहते हैं। मतलब वो छोटा सा वाक्यांश हो और अपने अर्थ छोड़ के, साधारण अर्थ छोड़ दे और विशेष अर्थ को व्यक्त करे, वो हमारा मुहावरा कहलाता है। नंबर एक, छक्के छुड़ाना। इसका अर्थ होगा अत्यंत बुरी तरह हारना, मतलब बहुत ही बुरी तरह से पराजित होना या हारना। इसका प्रयोग हम करेंगे कारलिंग, कारगिल युद्ध में भारतीय सैनिकों ने पाकिस्तानी सेनाओं के छक्के छुड़ा दिए, अर्थात उन्हें बुरी तरह से हरा दिया या परास्त कर दिया।
नंबर दो, जी भर आना। जी भर आना का अर्थ होगा दया करना। घायल पक्षी को देखकर मेरा जी भर आया। नंबर तीन, टस से मस ना होना। इसका अर्थ होगा जरा भी इधर उधर ना होना। इसका प्रयोग होगा, मोहित अपने निर्णय से जरा भी टस से मस ना हुआ, अपनी बात पर बिल्कुल अडग रहना। नंबर चार, टका सा जवाब देना, साफ इनकार करना, अर्थात बिल्कुल मुँह पर ही किसी भी काम के लिए तुरंत और साफ इनकार कर देना। प्रयोग, मोहन बड़ी आशा के साथ अपने दोस्त के पास किताब मांगने गया, लेकिन उसने टका सा जवाब दे दिया, अर्थात उसने साफ इनकार कर दिया। नंबर पाँच, पापड़ बेलना। इसका अर्थ होगा बहुत अधिक परिश्रम करना, किसी भी कार्य को हासिल करने के लिए बहुत ज़्यादा अत्यंत कठिन परिश्रम करना। प्रयोग, पढ़ाई पूरी करने के बाद नौकरी के लिए सबको खूब पापड़ बेलने पड़ते हैं। धन्यवाद।